दोस्तों सभी लोग वीडियो को पूरा देखना क्योंकि आज की वीडियो बहुत यादा यूजफुल होने वाली है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि आप घर बैठे एमेजोन में जौब के लिए कैसे एपलाई करोगे घर बैठे आपको जौब करना है यानि कि विसिद्धी रिमोट जौब आपको घर बैठे ही जौब करना है इसका क्वालिफिकेशन क्या होगा देखिए एमेजोन में जौब करने के लिए आपका जो क्वालिफिकेशन है या फिर अगर आप भी फार्मा भी किये हो या फिर अगर आप किसी भी फिल्ट से ग्रिजिवेट हो तब भी आप एमेजॉन में ज्वाब के लिए अपलाई कर सकते हो और यहां देखिए जो भी आपका एज है यहां पर एज क्या होना चाहिए अठारे प्लस एज होना यहां कि 25,000 से 30,000 के बीच में आपका स्टार्टिंग सेलरे है तो कल हमने अपलाई किया था तो हमारे सामने यहां पर एक असेस्मेंट एक यहां पर टेस्ट आया हुआ है यहां पर लिखा गया है कि प्लीज कंप्लीट गी असेस्मेंट बिदिन 4 हावर आप स्टार्टिंग Please complete the assessment in one single setting आपके सामने Video, Audio याने कि आपके सामने यहाँ पे camera उपन होगा और आपके यहाँ पे जो microphone है वो यहाँ पे available होना चाहिए यहाँ पे लिखा गया है कि For protecting purpose Your Video Audio Session Will be recorded उसकी बाद यहाँ पे Analyze किया जाएगा और यहां देखिए, mandatory system required, यानि कि जब भी यहां पर test आये आपके सामने, तो आपको test देना पड़ेगा desktop में, यानि कि आप laptop में या फिर desktop में test दे सकते हो, लेकिन do not use mobile device, आप यहां पर mobile device का use नहीं कर सकते हो, यह चीज है, और यहां देखिए, यहां पर आपका camera और यहां प अगर आपका video, यानि कि अगर आपका camera और रहेगा, तो आप यहां पर disqualify हो जाओगे, अगर आपका microphone यहां पर off रहेगा, तो आप यहां पर disqualify हो जाओगे, यहां पर browser, OEOS, कितना आपके यहां पर RAM होना चाहिए, यह चीज है, यहां पर आपका इंटरनेट का speed 2MB होना चाहिए अब यहां देखिए जब भी आप टेस्ट दोगे तो आपको यहां पे एक application install करना पड़ेगा जैसे कि मैं यहां पे go to assessment पे किलिक करता हूं तो यहां देखिए हमने किलिक किया तो यहां पे एक secure exam browser यहां पे open होना चाहिए और जब भी आप टेस्ट दोगे अभी मैं बताने वाला हूं कि कैसे आप जोए Amazon में job के लिए apply करोगे तो सभी लोग वीडियो को पूरा दिखना अभी मैं यहां बता रहा हूं कि जो मैंने job के लिए apply किया Amazon में तो मेरे सामने यहां पे यह सारा चीह आया है तो जब भी मैं यहां पे टेस्ट दूँगा तो सबसे पहले मुझे यहां पे Daily Desi Seqwear Exam browser डाउनलोड करना पड़ेगा अगर मेरे laptop में यह पहले से ही इंस्टाल है तो मैं यहां पे click करूंगा proceed to test जैसे मैं यहां पे proceed to test पे click करता हूं तो मेरे सामने यहां पे camera यहां देखिए camera open हो जाएगा ठीक तो camera मेरा हाप यानि कि प्रापर तरीके से light होना चाहिए आपके face पर तो यहाँ पर verification your camera होगा यहाँ पर side में green color करें आपकर tick हो जाएगा फिर इसके बाद यहाँ पर microphone यानि कि जो भी आपका mic है वो आप यहाँ पर use करोगे तो वो भी यहाँ पर verify हो जाएगा उसके बाद अगर आपका internet speed 2 जादा होगा या फिर दो यम्बी होगा तब यहां पर इंटरनेट वाला भी option यहां पर green tick हो जाएगा इसके बाद आपका टेस्ट open होगा तो चलिए हम लोग सबसे पहले जानते हैं कि आप कैसे Amazon में job के लिए apply करोगे तो सभी लोग video को पूरा देखना दोस्तों बहुत most important ध्यान देने वाली बात है कि आपका profile percentage सब परसेंट होना चाहिए जब भी आप job के लिए apply करोगे तो जो भी आपका profile के परसेंट है वो यहां पर सब परसेंट होना ही चाहिए अगर आपका सब परसेंट नहीं है तो प्लीज सभी लोग सब परसेंट कर लिजिए तब जो मैंने यहां पर क्लिक किया और क्लिक करने बाद यहां पर लिखा गया internship और यहां पर लिखा गया job तो आप यहां पर job पर क्लिक करोगे क्लिक करने बाद आपको यहां पर type करना है यहां पर type करना है Amazon तो मैंने यहां पर Amazon क्लिक किया और मेरे सामने यहां पर आप सना गया Amazon औ तो मेरे सामने यहाँ पे Amazon के कई सारे जॉब आ गया है, देखिए, सबसे पहले आपको ध्यान देने वाली बात यह है, कि आपको चेक करना है कि कहां पे remote लिखा गया है, जहां पे remote लिखा रहेगा, वह आपका होगा work from home job, तो यहाँ पे जैसे मैंने Amazon क्लिक किया, तो मेरे साम तो मैं यहाँ चेक करता हूँ, यहाँ पे देख लिए, यहाँ पे remote job है, देखिए, remote job, लेकिन इसका package बहुत ही कम है, यहाँ package बहुत ही कम है, और आप लोग यहाँ पे ऊपर देख सकते हो, यहाँ पे बंगलावर में, यहाँ पे job है, और यहाँ पे 50 vacancy है, एक दुन पहल यहाँ पे package 1.35 है, मैं थोड़ा सवर देखता हूँ, कि package कहाँ पे ज्यादा है, देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जोई package है, मैं देखता हूँ कहाँ पे ज्यादा है, और मैं यहाँ देखता हूँ उपर, यहाँ देखिए, यहाँ पे दिया गया है, मैं इसका link जो है अपने WhatsApp गुरूप में डाल दूँगा इसका लिंक देखिए यहां पर जो भी package आपका है वो है 2LPA से ले करके 2LPA से ले करके 3.5 PLPA तक 3.5 PLPA तक यानि कि आपको starting में 16,000 या फिर आपको 25,000 या आपका starting है और यहां पर दो सो वेकेंसी आया हुआ है और यहां आपका है remote जाब तो आपको यहां पर click करना है मैंने आप click किया और click करते ही आप लोग यहां पर देख सकते हो कि आपको क्या क्या requirement होई चाहिए सबसे पहला point कि आपको अंग्रेजी आना ही चाहिए आपको अंग्रेजी आना ही चाहिए यह चीज है और यहां देखिए मस्ट है विश्किल, कस्टमर सर्विस, रिमोट, तमिल वाइस और यहां पर यह चीज दिया गया है minimum qualification 10 प्लस 2 या फिर कोई भी graduate इसको apply कर सकते हो यहां देखिए यहां पर जो भी आपका salary है यहां पर दिया गया है देखिए और आप यहां पर नीचे जाएंगे और आप यहां पर देख सकते हो कि यहां पर यहां पर लिखा गया है कि graduation not required है यहां पर graduation required महीं है तो आप यहां पर नीचे क्लिक करोगे नीचे, यहाँ पे देख सकते हूँ, apply now दिया गया है, तो आपको यहाँ पे click करना है, मैंने आप click किया, तो जैसे आप यहाँ पे click करोगे, तो आप company के website पे चले जाओगे, company के website पे आप यहाँ पे चले जाओगे, और वहाँ पे आपको सारा document फिल करना है, तो मैंने आप click क तो आप यहाँ पर अपना country चूच करोगे, मैंने यहाँ चूच किया इंडिया, सबसे पहले अपना account को create करोगे, देखे, यहाँ सबसे पहले आप account को create करोगे, देखे, आपको सबसे पहला point कि आपको account create करना पड़ेगा, अगर आपका account पहले से ही create है, तो आप चाहे email ID या पिर अपना mobile number लिख सकते हो, उसके बाद password लिखेंगे, तो यहाँ पर लागिन हो जाएगा, अगर आपका account Amazon job पे नहीं है, तो आप सबसे पहले अपना account को create करोगे, तो मैं यहाँ पर open करता हूँ, मतलब यहाँ पर click करता हूँ, create open पर, मैंने click किया, और click करते ही, आप यहाँ पर सबसे पहला point, यहाँ लिखा गया है, कि आपको पहला name लिखना है, तो मैं यहाँ लि अस्तोस, फिर यहाँ पे चतुरवेदी, फिर यहाँ पे आपको email address लिखना है, तो यह मेरा है email address, फिर यहाँ पे email address दुबार आपको लिखना है, फिर आपको यहाँ पे mobile number लिखना है, यहाँ रिखे, यहाँ पे जो भी आपको mobile number है, आप यहाँ को mobile number क्लिक करोगे, ठीक, जो कि 6 नंबर का होना चाहिए, तो आपको यहां पर कोई भी 6 नंबर का पिन आपको create करना है, जैसे कि मैंने click किया 3 बार, 1,2,3,4,5,6, फिर यहां पर, 1,2,3,4,5,6, यहां पर click करोगे, click करने एक बाद आपको यहां पर next पर click करना है, तो मैं यहां पर अपना सबसे पर थो यहां पर थोड़ा सा मुवाइल नंबर आपको सही लिखना पड़ेगा, मुवाइल नंबर आप यहां पर लिखेंगे, और लिखने के बाद आप यहां पर 6 डिजिट का एक पेन लिखना आपको create करना है, तो मैं यहां पर create करता हूँ, create करना आपको यहां पर next पर click करना है, तो मैं यहां पर click किया, यहां पर लिखा गया है, कि this email is already registered, आपकी सामने यहां पर दिया गया है, this email is already registered तो मैंने यहाँ पहले सही login कर लिया है आप जैसे आप यहाँ पे next पे click करोगे जैसे आप यहाँ पे next पे click करोगे तो आपको सबसे पहले सारा document फिल करना पड़ेगा मैं एक काम करता हूँ कोई अपना है पे दूसरा email लिखता हूँ अस्तोर जी यहाँ पे click करता हूँ next पे फिर यहाँ पे यह चीज़ मैंने गल्थ लिख दिया यह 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 यू यह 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 फिर बहुत ही सही से आपको यह सारा document फिल करना है और फिल करते ही next पे click करना है मैं click किया सभी लोग ध्यान से करेंगे और यहाँ देखें this mobile number is already registered क्योंकि मैंने पहले से ही सारा यहाँ पे चीज़ लिखा हुआ है इसलिए यहाँ पे open नहीं हो रहा है तो सभी लोग अपना सारा document आप यहाँ पे फिल करोगे फिल करना एक बात जो है आपको अहाँ पे अपना नेम मनलब की आपका पहला वाल नेम फरस्ट नेम मिडियल लेम लास्ट नेम यह आपको फिल करना है उसके बाद आपको यहाँ आइडी फिल करना पड़ेगा सभी लोग ध्यान सुनिए नेशनल आइडी आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा चाहे आपका pen card हो चाहे आपको आपका अधार card हो सभी लोग नोट करेंगे कि अगर आप अधार card लिखते हो अपने नेशनल आइडी में तो वो छी थोड़ आपको क्लिक करते हो तो यहाँ पे pen card का number मांगेंगा वो ची लिखेंगे तो जैसे ही आप लोग सारा document फिल करेंगे तो आपके screen पे यहाँ पे Amazon की तरफ से एक assessment आजाएगा और यह assessment आपको laptop में या पे desktop में करना होगा तो इसी प्रकास से आप Amazon जॉप के लिए apply करेंगे औ और यह video अपने दोस्तों पास maximum share करेंगे तो आज के लिए बस इतना है और जो लोग telegram गुरूप में और WhatsApp गुरूप में नहीं जॉइन हो तो वो लोग जागर के जॉइन हो जाएए क्योंकि मैं वहाँ पे new new remote job link प्रवाइड करता हूं ठेक तो आज के लिए बस इतना है थ य हूं कुरष्ण घबएडबस एक बस्तों और जाड वीड टकरता है इतना है वाएएड जाज करेंगे मैं अपन्य स्प्रवाद करता है को बद्द आज करता है आज करता है वे तो वेपनगे जाज चेइं होगे है बस्तों अजूब